दोस्तों, मालदीव का हालात अब कुछ पाकिस्तान जैसा होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि मालदीव ने एक ऐसा कदम उठाया लिया है जिसमें उसे काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि मालदीव हाल ही में तुर्की के साथ एक ऐसा एग्रीमेंट साइन किया है जिसमें नमक और खाने पीने की सामान अब तुर्की से खरीदेगा मालदीव। इससे पहले चीनी, नमक, दाल और गेहूं भारत से इंपोर्ट किया करता था, लेकिन अब मालदीव भारत से नहीं बल्कि तुर्की से सामान खरीदेगा और मालदीव की यही सबसे बड़ी बर्बादी होगी, क्योंकि मालदीव और भारत की दूरी 700 किलोमीटर है। वहीं अगर बात करें मालदीव और तुर्की की तो इसकी दूरी 5500 किलोमीटर पड़ता है। दूरी बढ़ने के कारण सामान आठ गुना ज्यादा कीमत पर मिलता है, जहां मालदीव खाने वाला नमक नहीं बना सकता और भारत से पंगा लेने चला था। अब कुछ ही दिनों में मालदीव पाकिस्तान जैसा कटोरा लेकर भीख मांगता फिरेगा। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि मालदीव हर साल भारत से 6 मिलियन डॉलर का नमक खरीदता है। नमक बनाने की एक भी फैक्ट्रीज किसी भी देश में नहीं है। वही भारत हर एक साल 27 मिलियन मीट्रिक टन नमक का प्रोडक्शन करता है और टेबल सोल के मामले में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। और मालदीव के अलावा नेपाल, अफगानिस्तान सेंटर रिलेशन देश और कई साउथ एशियन देश भारत से नमक का एक्सपोर्ट करता है। अगर भारत एक्सपोर्ट नहीं करे तो मालदीव के लिए कौन से ऑप्शन खुलेगा? तो दोस्तों, इसका जवाब है श्रीलंका, जिससे जाहिर तौर पर मालदीव से नमक का सप्लाई बढ़ा देगा। इसके अलावा पाकिस्तान भी सही ऑप्शन है नमक को इंपोर्ट करने के लिए। हालांकि मालदीव और कराची इंपोर्ट के बीच की यह दूरी थी करीबन अढ़ाई हजार किलोमीटर के आसपास। सच तो यह है कि मालदीव अगर 6 मिलियन डॉलर्स के इंपोर्ट भी भारत से बंद कर देता है तो बड़ा इफेक्ट भारत पर नहीं पड़ने वाला है। हां, लेकिन लॉन्ग टर्म किसी और देश से नमक का इंपोर्ट मालदीव पर बहुत ही महंगा पड़ने वाला है। सोचिए, अगर मालदीव गेहूं और चावल भारत से लेना बंद कर देगा तो दोस्तों आज की टाइम भारत सबसे बड़ा प्रोड्यूसर और सपोर्टर है। लेकिन तब क्या होगा अगर किसी यूरोपियन देशों में सप्लाई चेन बिगड़ जाए और मालदीव के पास भारत के अलावा कोई भी देश ना बचे। मालदीव से सीखने की बात है, जिस तरह मालदीव भारत से गद्दारी की है, उसी तरह ऐसे ऐसे देश को उसी के जैसा ट्रीटमेंट करना चाहिए, ताकि आगे जाकर कभी भी भारत से पंगा ना ले और भारत से डरे। और जिस तरह मालदीव अभी बोल रहा है भारत अपना सैनिक हटा लें, उसी तरह भारत को बोलना चाहिए कि जितना मेरा कर्ज लेकर बैठा है वो पूरा वापस कर दें। तभी इन जैसे देश को समझ आएगा कि भारत से गद्दारी कितना महंगा पड़ता है। खैर, आप लोगों को क्या लगता है, क्या इन जैसे देशों को उनकी औकात दिखाना चाहिए कि नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।